नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस ओलिकोईन चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच रुपे के आम चलन में जारी किये गए सबसे ज़्यादा महेंगे सिक्के के बारे में जिहां दोस्तों आज की ये वीडियो काफी ज़्यादा स्पेसल होने वाली है दोस्तों इस पांच रुपे के सिक्के को हाल फ्लैल में आम चलन में चल रहे चिक्कों में सबसे महेंगा सिक्का माना जाता है तो दोस्तों अगर आपके पास पी है ऐसा सिक्का तो वीडियो में बने रहे मैं इस वीडियो में सारी जानकारी देने वाला हूँ जो जानकारी साइद आज से पहले आपको कभी ऐसी यूट्यूब वीडियो में देखने को मिली होगी तो इस वीडियो को आप बिना इस्किप किये पूरा अंत तक जरूर देखिएगा साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बने बेल आईकॉन को जरूर सलेक्ट करें और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो हमारी इस वीडियो को लाइक भी कर दे तो बिना कोई टाइम वेस्ट किये चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को दोस्तों अगर आपके पास भी है इस तरह की पुराने सिक्के और नोट आप भी इने घर बेठे बेचना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले वो नोट और सिक्के बताऊंगा जो आज की इस वीडियो के माजम से मैं आपके सेल करवाने वाला हूँ बिक्वाने वाला हूँ और बाद में मैं आपको बताऊंगा कि इतन शिक्कों या फिर नोटों की क्या प्राइज मिले वाली है और इन्हें किस तरीके से आप घर बेठे आसानी के साथ सेल कर सकते हैं बेच सकते हैं तो दोस्तों चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस परकार की पाँच रुपे वाले सिक्के के बारे में दोस्तों ये पांच रुपे का सिक्का आम चलन में हाल फिलाल में चल रहा है दोस्तों इसकी उपर में आप देख सकते हैं हिंदी में रुपे लिखा हुआ है उसकी नीचे पांच बड़े अंकों में लिखा हुआ है उसकी नीचे रुपीज लिखा हुआ है और उसकी नीचे सन दी हुई है दोस्तों इसमें खास बात यह है कि सन की नीचे यह जो डॉट का मिंट मारक देख रहे हैं यह डॉट मिंट मारक वाला सिक्का ही होना चाहिए और दोस्तों इनकी दोनों तरफ कुछ इस तरह के फूल आकार बने हुए हैं दोस्तों अगर बात करें इस सिक्के के दूसरी साइड की तो बीच में बड़े से अस्तोक स्थम की वोटू दी हुई है एक तरफ बारत लिखा हुआ है दूसरी तरफ इंडिया लिखा हुआ है दोस्तों अगर आपके पास इस तरह के सिक्के हैं तो आप बने रहें इस वीडियो में इस तरह के सिक्कों की भी आपको बहुत अच्छी कीमत मिलने वाली है दोस्तों अगला जो ये आप सिक्का देख रहे हैं ये सिक्का भी है पांच रुपे का और दोस्तों इसमें खास बात ये है ये सिक्का गोल्ड कलर का है जी हाँ दोस्तो इसमें बीच में पाँच रुपे बड़े अक्सरों में लिखा हुआ है उसके नीचे सन दी हुई है और सन के ठीक नीचे डाइमन्ड मिन्ट मार्क बना वा है दोस्तों इस सिक्के के भी दोनों तरफ फूला आकार बने हुए है बात करें अगर इस सिक्के के दूसरी साइड की तो बीच में असोक इस्तंब की फूट उदी हुई है उसके ठीक नीचे सत्ये में उजयते लिखा हुआ है दोस्तों एक तरफ में भारत और दूसरी तरफ में इंडिया लिखा हुआ है दोस्तों ये सिक्का भी हाल फिलाल में मार्केट में चल रहा है वेलियूएबल है तो अगर आपके पास भी इस तरह का यूनिक सिक्का पाया जाता है तो उस सिक्के की भी आपको बहुत अच्छी कीमत मिलने वाली है दोस्तों अगर बात करें इसी कड़ी में पांच रुपे वाले सिक्कों की तो इसमें एक सिक्का माता वैसनो देवी वाला भी आता है जिया दोस्तों ये गोल्ड कलर वाला स्री माता वैसनो देवी वाला सिक्का जिसके की उपर में लिखा हुआ है स्री माता वैसनो देवी स्राइन बोर्ड नीचे इंगलीस में स्री माता वैसनो देवी स्राइन बोर्ड लिखा हुआ है इसके बीच में स्री माता वैसनो जिवी क बहुत बड़ी तस्वीर बनी हुई है तस्वीर के जश्ट नीचे लिखा हुआ है सिल्वर जूबली और इसके सबसे नीचे में एक डाइमंड मिंट मर्क दिया हुआ है दोस्तों बात करें इस सिक्के के दूसरी तरफ की तो इस सिक्के के दूसरी तरफ भी बीच में असोक इ कि पोटू है उसके नीचे सत्य में उजाइते लिखा हुआ है उसकी नीचे पांच रुपे लिखा हुआ है एक तरफ में भारत दिया हुआ है दूसरी तरफ में इंडिया दिया हुआ है दोस्तों हाल फिलाल में ये सिक्का पी बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है दोस्तों प अपने पर्स में या फिर अपने पास रखना सुब मानते हैं। इसी कारण से बहुत सारे लोग इन सिक्कों को कलेक्ट करते रहते हैं। जिसके कारण इन सिक्कों की कापी अच्छी डिमांड रहती है और कापी अच्छी प्राइज भी मिलती है। तो दोस्तों अगर आपके प उस तो 500 रुपे से शुरू होती है और एक लाक रुपे तक चली जाती है अगर आप भी घर बैठे ऐसे सिक्कों को बेचना चाहते हैं तो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर जो वीडियो प्ले हो रहा है उस पर क्लिक करें उसमें मैंने अपने नंबर दे रखे हैं वहां पर पोट और सिक्के सेल हो जाएंगे तो दोस्तों आज वीडियो में बस लाई है